हेलो बच्चों, आज मैं आपको एक नया टॉपिक सिखाऊँगी जिसका नाम है Integers. वैसे तो आप सबको पता होगा कि Integers होता क्या है, ठीक है ना। Integers कुछ नहीं है, ये वो सारे नंबर होते हैं जिनको मैं अपनी नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट कर सकती हूँ, ठीक है। चलो क्वेश्चन शुरू करने से पहले थोड़ा इसका समझ लेते हैं Integers होता क्या है। देखो Integers में मेरे सारे नेचुरल नंबर आते हैं, उसके साथ साथ मेरे सारे होल नंबर भी आते हैं इसके अंदर, ठीक है, नेगेटिव नंबर भी आते हैं। तो ये सारी चीज़ें होती हैं मेरी Integers. तो जैसा कि मैंने अभी आपको बोला, Integers वो नंबर है जिनको मैं नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट कर सकती हूँ। तो अगर मैं एक नंबर लाइन बनाऊँ, यहाँ पर एक छोटी सी नंबर लाइन बनाई है मैंने, ये यहाँ पर मेरा ज़ीरो होता है, इधर की साइड मेरे सारे पॉजिटिव नंबर आते हैं और इधर की साइड मेरे सारे नेगेटिव नंबर्स आते हैं, ठीक है ना। तो ये है मेरा इंटीजर, जहाँ पर मैं होल नंबर भी दिखा रही हूँ अपना, नेगेटिव नंबर भी दिखा रही हूँ अपने, नेचुरल नंबर्स भी दिखा रही हूँ। इस पे आप रैशनल नंबर भी दिखा सकते हो, बट वो इंटीजर के अंदर नहीं आते, इसलिए मैंने नहीं लिखा, ठीक है। तो Integers आपको पता चल गया, negative, positive plus whole number, वो सारे मेरे Integers होते हैं, ठीक है। तो आपको पता है नेगेटिव नंबर कैसे होते हैं, जैसे यहाँ मैं लिख दूँ minus three, minus two, minus one, ये मेरे नेगेटिव नंबर्स हैं। Positive one, two, three, four, ये सारे लिख दूँ तो ये मेरे पॉजिटिव नंबर्स हैं, ठीक है ना। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं अपने क्वेश्चंस। देखो जैसे क्वेश्चन नंबर वन में आपको दिया है राइट द अपोजिट, आपको क्या करना है, अपोजिट लिखना है। अपोजिट का मतलब आप समझते हो उसका उल्टा लिखना है, ठीक है। फर्स्ट पार्ट है आपके पास 90 kilometre above the sea level. Above मतलब ऊपर ना, तो इसका उल्टा क्या लिखूं, तो ये लिख देते हैं हम 90 kilometre below the sea level, sea level के नीचे, ठीक है ना। नेक्स्ट है मेरे पास डिक्रीज इन पॉपुलेशन। तो डिक्रीज, इसका उल्टा क्या लिखूं, डिक्रीज मतलब पॉपुलेशन कम होना, तो लिख देती हूँ इंक्रीज इन पॉपुलेशन, मतलब पॉपुलेशन का बढ़ना। बस आपको चेंज करके लिखना है, एक तरीके से आप ये कह सकते हो अपोजिट वर्ड लिखना है आपको इसका, ठीक है। नेक्स्ट है three degree Celsius above zero degree Celsius. अब यहाँ अबव है तो क्या लिखूं, three degree Celsius below zero degree Celsius, ठीक है। तो इन सब के मैंने क्या लिख दिए, अपोजिट लिख दिए, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे पास, represent each of the following with appropriate sign. आपको क्या करना है, इन सब के आगे एक प्रॉपर साइन लगाना है जो लग सकता है, ठीक है। जैसे फर्स्ट पार्ट में आपसे कह रहा है withdrawal of rupees two hundred. देखो विड्रॉल का मतलब होता है निकालना, मतलब पैसों को निकालना, और डिपॉजिट का मतलब होता है पैसों को डालना। जब आप पैसे निकालोगे तो कम हो जाएँगे पैसे, तो माइनस, एक मिनट यहाँ रुपी का साइन लगा देती हूँ मैं, एक सेकेंड।
तो यहाँ पर आ जाएगा माइनस रुपीज टू हंड्रेड, ठीक है। अब यहाँ कह रहा है height six hundred metre above the ground, मतलब सिक्स हंड्रेड मीटर अबव मतलब ऊपर, तो जो भी ऊपर, जैसे ये नंबर लाइन है तो जो ऊपर होते हैं वो सारे प्लस के होते हैं और जो नीचे होते हैं वो सारे माइनस के होते हैं, ठीक है। तो अबव, तो यहाँ लिखेंगे प्लस सिक्स हंड्रेड मीटर, ठीक है। फिर नेक्स्ट है fifty degree below zero degree, तो अब fifty degree below zero degree है तो माइनस लगा के लिखेंगे फिफ्टी डिग्री सेल्सियस, ठीक है। तो आपको ये क्या करने थे, एक अप्रोप्रिएट साइन के साथ रिप्रेजेंट करने थे, तो वो साइन मैंने लगा दिया कि कहाँ प्लस लगेगा कहाँ माइनस, वो आपको ये स्टेटमेंट पढ़ के पता चलेगा, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम। नेक्स्ट है मेरे पास write all the integers between. आपको क्या करना है, इनके बीच के Integers लिखने हैं। तो बहुत आसान है इनके बीच के Integers लिखना। पहले मैं आपको ये नंबर लाइन पे बताती हूँ, इसको नंबर लाइन से हम कैसे लिख सकते हैं। जैसे माइनस थ्री यहाँ है, अब मैं मान लेती हूँ मेरा जीरो यहाँ है, तो इनके बीच के Integers क्या होंगे, माइनस टू और माइनस वन, यही दो तो होंगे, उसके बाद तो जीरो आ गया, तो लो इसके बीच के Integers आ गए, ठीक है ना। अब उसी तरीके से इसकी नंबर लाइन बनाते हैं, तो माइनस एट यहाँ है, minus seven, minus six, minus five, minus four, minus three, minus two, minus one, zero. Minus वाले हैं तो मैं लेफ्ट साइड, लेफ्ट साइड पे लिखूंगी, ठीक है ना। तो देखो माइनस एट और माइनस फोर के बीच के लिखने हैं, तो कौन से नंबर्स हैं, ये तीन नंबर्स ही तो हैं, तो लिख दो minus seven, minus six, minus five, ठीक है। तो ये आ गए आपके Integers. कोई से भी दो नंबर के बीच के आपको जब Integers निकालने हो तो आप नंबर लाइन बनाओ और उन दोनों नंबर को नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट करो, फिर उन दोनों के बीच के आप Integers लिख दो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है मेरे पास write the next three integers in each of the following pattern. अब देखो यहाँ पर ना आपको एक एक पैटर्न दे रखा है, ए में अलग है, बी में अलग है और सी में अलग है। आपको उनके आगे के तीन Integers और लिखने हैं, ठीक है। पर पहले उसके लिए आपको ये पैटर्न समझना बहुत ज़रूरी है। तो जब चलो देखते हैं, जैसे यहाँ है minus four, minus two, zero, two, four. आप देख लो इन सबके बीच में दो दो का गैप है सारे नंबर्स के बीच में, तो आप इसके आगे के भी लिख सकते हो। फिर तो फोर के बाद दो ऐड करके लिख दो सिक्स, then eight, तीन लिखने हैं, अच्छा तो यहाँ पर एक और लिख देते हैं टेन।
ठीक है ना? तो कंप्लीट हो गया मेरा पैटर्न। बस आपको पैटर्न समझना है कि पैटर्न में क्या है। ज़रूरी नहीं है हर बार माइनस ही हो या हर बार प्लस ही हो। पैटर्न अलग अलग तरीके के होते हैं, उनमें मल्टीप्लाई डिवाइड भी हो सकता है। तो ये आपको खुद से समझ आना चाहिए कि पैटर्न कैसा है, उसके बाद ही आप आगे के नंबर्स को लिख सकते हो। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। ट्वेंटी सेवन, एटीन, नाइन, आप देख रहे हो ये कम होता जा रहा है। इसका मतलब कुछ ना कुछ इसमें से माइनस हो रहा होगा तभी तो ये कम हो रहा है। अब आपने ट्वेंटी सेवन में से क्या माइनस किया होगा, एटीन आ जाए, नाइन। एटीन में से क्या माइनस किया होगा, नाइन आ जाए, फिर नाइन। नाइन में से क्या माइनस किया होगा, जीरो आ जाए, फिर नाइन। अब मतलब आप देख रहे हो आप हर बार नाइन को ही माइनस कर रहे हो, तो फिर आप आगे भी क्या करोगे, नाइन को ही माइनस करोगे। तो अब आप जीरो में से नाइन माइनस करोगे तो क्या आएगा, अब आएगा आपका माइनस नाइन। ठीक है, फिर आप माइनस नाइन में क्या माइनस करोगे, एक बार और नाइन माइनस करोगे ना तो आपका आएगा माइनस एटीन। फिर माइनस एटीन में आप नाइन माइनस करोगे तो आपका आएगा माइनस ट्वेंटी सेवन। ठीक है ना, क्योंकि माइनस माइनस क्या होता है मेरा प्लस होता है और साइन मेरा क्या लगता है माइनस का। ठीक है, तो ये रूल है आपको याद रखना है, माइनस माइनस मेरा प्लस होता है और साइन क्या लगता है मेरा माइनस का। ठीक है, चलो नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट पैटर्न कैसा है। यहाँ लिखा है minus forty, minus thirty five, minus thirty, minus twenty five. ये तो आपको दिख ही रहा है इसमें डायरेक्ट कि फाइव फाइव कम होता जा रहा है मेरा, यही है ना। तो चलो आगे भी कर देते हैं, minus twenty, minus fifteen, minus ten. ठीक है ना, अगर मैं आपसे एक और पूछूं तो आप यहाँ मुझे बता सकते हो माइनस फाइव, उसी तरीके से आप इनमें भी बता सकते हो। ठीक है, तो रटना नहीं है पैटर्न को, पैटर्न को पहले अच्छे से समझना है कि उसमें क्या हो रहा है और उसके बाद ही आपको आगे की टर्म्स लिखनी है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम अपना। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे पास, write the integers in descending order. अब देखो आपको यहाँ पर कुछ Integers दे रखे हैं, ये रे, आपको इनको डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखना है। डिसेंडिंग ऑर्डर मतलब लार्जर टू स्मॉलर, पहले सबसे बड़ा नंबर लिखना है, उसके बाद चलते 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 आखिरी में सबसे छोटा नंबर लिखना है। लेकिन वैसे अगर नंबर होते तो आप बहुत आसानी से अरेंज कर सकते हो one two three four natural number, लेकिन आप यहाँ देखो कुछ नेगेटिव नंबर्स भी हैं आपके पास। सबसे पहली बात उसके लिए एक छोटी सी चीज़ आप यहाँ समझ लो, उसके बाद हम ये करेंगे। देखो हमेशा आप ये चीज़ याद रखना, एक नेगेटिव नंबर और एक पॉजिटिव नंबर, इन दोनों में हमेशा पॉजिटिव नंबर बड़ा होता है। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल यहाँ दे देती हूँ, जैसे मैंने लिखा यहाँ माइनस टू और यहाँ लिखा मैंने वन, तो वन बड़ा होगा। तो कोई भी नेगेटिव नंबर यहाँ लिखा हो और कोई भी पॉजिटिव नंबर यहाँ लिखा हो, हमेशा पॉजिटिव नंबर बड़ा होता है। ठीक है, उसी तरीके से एक पॉजिटिव नंबर और एक पॉजिटिव, दो पॉजिटिव नंबर है तो कौन सा बड़ा होगा? तो ये तो आप देख ही सकते हो, जैसे मैंने यहाँ ट्वेंटी फाइव लिखा है, यहाँ ट्वेंटी ट्वेंटी लिख दिया। तो अब बताओ कौन सा बड़ा है? तो आप कहोगे ट्वेंटी फाइव बड़ा है। पर ये तो आपको कंपेयर करने आते हैं, पॉजिटिव नंबर और पॉजिटिव नंबर को, ठीक है? अब मैं यहाँ लिखती हूँ एक नेगेटिव नंबर और दूसरा भी नेगेटिव नंबर ही लिख रही हूँ मैं यहाँ। जैसे मैंने यहाँ लिखा माइनस टू और यहाँ लिखा माइनस फाइव। तो अब इन दोनों में से कौन सा नंबर बड़ा है? तो आप बोलोगे माइनस टू बड़ा है, सॉरी माइनस फाइव बड़ा है, आप यही बोलोगे। लेकिन जब भी दो नंबर नेगेटिव के होते हैं तो जो उनमें छोटा नंबर होता है वो हमेशा बड़ा होता है। तो इसका मतलब यहाँ माइनस टू बड़ा है, जो बड़ा नंबर होता है वो छोटा होता है। ठीक है, मैं एक बार दोबारा इस चीज को बता रही हूँ। माइनस के जो दो नंबर होते हैं उनमें जो छोटा नंबर होता है ना वो बड़ा नंबर होता है, उसमें उल्टा केस चलता है। ठीक है, और जो बड़ा नंबर होता है वो छोटा होता है। ठीक है, तो आपको ये कंपेयर करने समझ में आ गए। चलो अब हम डिसेंडिंग ऑर्डर पे आते हैं। पहले तो मुझे इसमें सबसे बड़ा नंबर देखना है, तो जब भी सबसे बड़ा नंबर देखना हो ना तो पहले आप पॉजिटिव वाले नंबर्स देखो। एक ये है पॉजिटिव, एक ये है पॉजिटिव, एक ये है, सिर्फ तीन ही है पॉजिटिव। इन तीनों में से थ्री बड़ा है, ठीक है, उसके बाद वन बड़ा है। ये मैं एरो बना रही हूँ ऐसे, मैं इसको दोबारा लिख देती हूँ कहीं आपको समझ में ना आए, एक मिनट। देखो तो सबसे पहले तो मेरा थ्री बड़ा है, उसके बाद मेरा वन बड़ा है, उसके बाद मेरा ज़ीरो बड़ा है। चलो पॉजिटिव तो हो गए, अब नेगेटिव में आ जाओ। नेगेटिव एक मेरे पास ये है माइनस फोर्टीन, एक है माइनस टू, एक है माइनस ट्वेल्व और एक है माइनस नाइनटीन। अभी मैंने आपको बोला है माइनस में जो छोटा होता है वो सबसे बड़ा होता है, तो देखो सबसे छोटा कौन सा है ये, तो अब मैं लिखूंगी यहाँ पर माइनस टू। अब इन तीनों में से कौन सा छोटा है, माइनस ट्वेल्व। अब इन दोनों में से कौन सा छोटा है, माइनस फोर्टीन, उसके बाद माइनस नाइनटीन। ठीक है, तो आपको ये चीज़ याद रखनी पड़ेगी कि माइनस में जो छोटा नंबर होता है वो बड़ा नंबर होता है और जो बड़ा नंबर होता है वो छोटा नंबर होता है। तभी आप कि कोई से भी क्वेश्चन में जब भी Integers को अरेंज करने के लिए आएगा तभी आप कर सकते हो। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट मेरे पास असेंडिंग है। असेंडिंग मतलब छोटे से बड़ा, ठीक है ना, रूल सेम वही है। अब लेकिन क्या मैं यहाँ पहले पॉजिटिव नंबर देखूं? नहीं, असेंडिंग मतलब छोटा, तो नेगेटिव नंबर छोटे होते हैं या पॉजिटिव नंबर? Negative number. तो आप पहले नेगेटिव वाले देखो, एक ये है, एक ये है, दो ही नंबर है। तो माइनस में जो छोटा होता है वो तो बड़ा होता है, तो ये तो मेरा बड़ा होगा। इसका मतलब अब मैं पहले लिखूंगी माइनस ट्वेंटी टू।
उसके बाद आएगा माइनस फिफ्टीन, ठीक है, क्योंकि माइनस में जो नंबर छोटा होता है वो नंबर दूसरे वाले नंबर से बड़ा होता है, तो इसका मतलब ये छोटा हुआ तो उसको मैंने पहले लिख दिया, ठीक है। अब प्लस वाले देखो, one eleven zero eight three, कौन सा छोटा है? जीरो, उसके बाद है फिर वन आएगा, फिर क्या आएगा थ्री, फिर क्या आएगा एट और फिर क्या आएगा इलेवन। तो ये है आपका असेंडिंग ऑर्डर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है मेरे पास, in each of the following pair of integers, आपको कुछ पेयर दे रखे हैं Integers के, आपसे कह रहा है circle the number which is to the right of the other on the number line. कह रहा है एक ऐसे नंबर को इन दोनों में से सर्कल करो जो नंबर लाइन के राइट साइड पे हो, right of the other number on the number line. जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देती हूँ, यहाँ पर एक ये नंबर लाइन बनी है, फर्स्ट पार्ट है माइनस टू और एट, तो माइनस टू तो यहाँ का ही होगा लेफ्ट साइड पे और एट यहाँ का ही होगा राइट साइड पे, ठीक है ना। अब वो कह रहा है which is to the right of the other number, दूसरे नंबर के राइट साइड पे हो, तो राइट पे कौन है? एट ही तो है, टू के राइट पे एट ही तो है। आप देखो जरा, अगर आप बिल्कुल आप सुन रहे हो ना, ये देखो आप अपने हाथ से भी देख सकते हो, आपके राइट साइड पे कौन सा नंबर है, राइट हैंड पे देखना कौन सा नंबर शो हो रहा है, एट ही शो हो रहा होगा, तो इसका मतलब सर्कल करना है, तो इसमें किस पे सर्कल आएगा, एट पे, ठीक है। अब उसी तरीके से जीरो और माइनस थ्री देखें, चलो फिर एक नंबर लाइन बना लेते हैं। तो जीरो मेरा यहाँ का ही ले लेती हूँ, माइनस थ्री है तो लेफ्ट साइड पे यहाँ ले लेती हूँ, ठीक है। क्या था, which is to the right of other, दूसरे के राइट पे, तो माइनस थ्री के राइट पे कौन सा है, जीरो, तो मैंने यहाँ किसको सर्कल कर दिया, जीरो को। आप ये सोच रहे होंगे हम यही वाला क्यों ले रहे हैं, जीरो क्यों नहीं लिया, क्योंकि जीरो के ये जो माइनस थ्री है ये लेफ्ट साइड पे है, राइट साइड पे नहीं है, जबकि थ्री के राइट साइड पे जीरो है, इसलिए मैं राइट वाला ले रही हूँ। तो अगर क्वेश्चन में राइट होगा तो आप ये वाला लोगे, और क्वेश्चन में अगर यहाँ लेफ्ट आएगा तो फिर आप यहाँ से देखोगे, ठीक है। चलो लास्ट देखते हैं, इसकी भी नंबर लाइन बना लेते हैं। अब कह रहा है माइनस सेवन और माइनस सेवनटीन, दोनों ही माइनस में है। जीरो मैं यहाँ का ही ले लेती हूँ, तो यहाँ का ही माइनस सेवन ले लेती हूँ और यहाँ का ही माइनस सेवनटीन, यही तो होगी नंबर लाइन मेरी। जीरो के बाद one two three four five six seven minus है मतलब, then minus eight minus nine minus ten करते करते माइनस सेवनटीन। अब बताओ कौन सा राइट में, तो सेवनटीन का राइट जो है वो यही तो होगा, तो इसका मतलब माइनस सेवन है, ठीक है। इसका एक छोटा सा शॉर्टकट तरीका मैं आपको बताना चाहूंगी। देखो राइट साइड पे हमेशा बड़े नंबर होते हैं, तो अब आप देखो इन दोनों में से कौन सा बड़ा है, एट, तो मैंने एट पे ही सर्कल कर रखा है। इन दोनों में से कौन सा बड़ा है, जीरो, तो मैंने जीरो पे सर्कल कर रखा है। इन दोनों में से कौन सा बड़ा है, अभी मैंने आपको बताया था माइनस में जो छोटा होता है वो बड़ा होता है, तो देखो मैंने माइनस सेवन पे सर्कल कर रखा है, ठीक है ना। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम अपना।
नेक्स्ट है मेरे पास ये नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है हमारा। नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन है फाइंड द एब्सोल्यूट वैल्यू. देखो एब्सोल्यूट वैल्यू का मतलब होता है कोई भी वैल्यू हो उसको पॉजिटिव में लिखना, ठीक है। तो ये थर्टी सिक्स तो पहले से ही पॉजिटिव है तो थर्टी सिक्स ही आएगा। माइनस ट्वेंटी थ्री, तो इसकी एब्सोल्यूट वैल्यू क्या आएगी? इसकी एब्सोल्यूट वैल्यू आएगी ट्वेंटी थ्री, ठीक है। अब इसकी लिखें, देखो ये ये लिखा है माइनस, ये क्या है दोनों, इनको बोलते हैं बार। बार का मतलब बार से जब भी कोई नंबर बाहर निकलता है, ठीक है, वो हमेशा क्या होता है, पॉजिटिव होके निकलता है। मैं एक बार आपको दोबारा बताती हूँ, बार से जो भी नंबर बाहर निकलता है, ठीक है, वो हमेशा क्या होता है, पॉजिटिव होके निकलता है, ठीक है ना। तो अब हम क्या करेंगे, देखो इसको बाहर से बाहर निकाल लेते हैं, तो ये माइनस सिक्सटीन है, तो बाहर निकलेगा तो ये प्लस का सिक्सटीन हो गया। आप ये मत सोचना यहाँ तो माइनस ही लगा है, वो ये वाला माइनस लगा हुआ है, ये वाला माइनस तो हटा दिया। अब मेरे को इसकी एब्सोल्यूट वैल्यू निकालनी है, तो इसकी एब्सोल्यूट वैल्यू क्या आएगी, सिक्सटीन, क्योंकि एब्सोल्यूट वैल्यू क्या होता है, सिर्फ सारे नंबर पॉजिटिव में, जो नेगेटिव है उसे भी पॉजिटिव बना दो और जो पॉजिटिव है वो तो पॉजिटिव ही रहेगा, ठीक है। लेकिन अगर ऐसे बाहर आएगा तो पहले आप बाहर से बाहर निकालोगे, नेगेटिव है तो भी पॉजिटिव बन के निकलेगा वो, पॉजिटिव है तो भी पॉजिटिव ही निकलेगा, ठीक है। और फिर ये आगे वाला माइनस था, ये ऐसे ही रहने दिया, तो एब्सोल्यूट वैल्यू आ गई सिक्सटीन, ठीक है। तो ये कुछ क्वेश्चंस थे जो Integers पे बेस्ड थे, ठीक है ना। अगर आपको इसमें कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में मेरे से दोबारा पूछ सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप Like करें और मेरे चैनल को Subscribe करें। Thank you.